Hello friends, welcome back my YouTube channel to the point home science. Friends, तो आज हम लोग BA 4th semester home science में, यानी कि जो आपका पेपर है Housing and Extension Education, इसका model paper देखेंगे, यानी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो आपके एग्जाम में आने वाला है और सन 2023 में आया हुआ है। ओके, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है आप लोग देख सकते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट जो है क्वेश्चन, यानी वेरी महत्वपूर्ण। लघु उत्तरीय के महत्वपूर्ण प्रश्नों को मैंने यहाँ पे रखा है जो कि आपके कुछ प्रीव्यूअर में आए हुए हैं सन 2023 में, न्यू model paper है जो, ओके, उसमें आए हुए हैं। और कुछ जो है मैं अपनी तरफ से जो आपके इंपॉर्टेंट है लघु उत्तरीय में उन क्वेश्चन को यहाँ पे मेंशन की हूँ। और साथ ही यहीं पे आप लोगों को बता दूं कि इन जितने भी क्वेश्चन हैं इन सब के वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। आप विजिट करिएगा चैनल पे और वहाँ पे देखिएगा, आपको सारे जो है लाइन से आपको सॉरी आपको सारी वीडियो सभी टॉपिक के मिल जाएंगे। और आपको यहीं पे बता दूं, अगर किसी के क्वेश्चन, क्वेश्चन के आंसर आपको वीडियो में नहीं मिल रहा है तो आप इसी वीडियो के नीचे आके कमेंट कर दीजिएगा कि मैम इस टॉपिक पे वीडियो बनाइए। ओके, तो मैं आपका वीडियो बना दूंगी। ये हर किसी के कमेंट पर हमारा जो मैं हर किसी के कमेंट का रिप्लाई देती हूँ, साथ ही मैं जो भी आप लोग की क्वेरी होती है उसको पूरा भी करती हूँ। ओके, तो अगर चैनल पे आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और थोड़ा से शेयर कर दीजिएगा। वीडियो अगर आपको थोड़ा भी पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा। ओके, चलिए हम लोग ज़्यादा देर समय नहीं बिताते हैं, अपने क्वेश्चनों को देखते हैं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हम लोग क्वेश्चन देखेंगे, आंसर नहीं देखेंगे। सारे आंसर आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे। अगर किसी का नहीं है तो वो आप लोग कमेंट करके बोल, बोल दीजिएगा, हम उसका भी वीडियो बना देंगे। ओके, तो सबसे पहले क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, किराए के मकान के लाभ बताइए। इससे पहले ही मैंने इस वीडियो को आप लोग को पढ़ाया था, डिस्क्रिप्शन में कुछ वीडियो के लिंक भी मैं मेंशन कर दूंगी आप लोगों का। ओके, तो हमने आपको किराए के मकान के लाभ बताना है, जो कि अभी हमने पिछली वीडियो में परसों आप लोग को दिया है। ओके, तो इसको आप लोग को बता देना है कि क्या-क्या फ़ायदे होते हैं किराए के। उसके बाद घर तथा आवास में अंतर, ये भी मैंने आप लोग को पढ़ाया है, आप लोग वीडियो देख लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक आदर्श आवास निर्माण हेतु भूमि खंड का चयन क्यों महत्वपूर्ण है, स्पष्ट कीजिए। ये भी मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से समझाया, I hope आप लोगों ने वीडियो देखा होगा, नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। ओके, क्या है तो एक आदर्श आवास निर्माण हेतु भूमि खंड का चयन क्यों महत्वपूर्ण है, स्पष्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन 4 नंबर पे आपका जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो क्या है, फोर नंबर पे सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपका है कि निम्नलिखित पर आपको टिप्पणी लिखना है। देसी शैली के रसोई घर को, ये बड़ा सा रहेगा वैसे, देसी शैली के रसोई घर के बारे में बताना है, तो रसोई घर भी हमने पढ़ाया है। सिंक केंद्र क्या होता है उसके बारे में बताना है कि सिंक क्या होता है और किस केंद्र पर होता है। ओके, ये आपको स्पष्ट कर देना है। उसके बाद है डिजाइन किसे कहते हैं या कितने प्रकार का होता है। फाइव नंबर आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है ये पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है कि डिजाइन किसे कहते हैं या कितने प्रकार का होता है आपको बताना है। उसके बाद गृह सज्जा के सिद्धांत का वर्णन, देखिए आप चाहे गृह सज्जा आपसे पूछे या आपसे डिजाइन के सिद्धांत पूछे, ये दोनों एक ही होता है, ठीक है। क्या अगर आपसे डिजाइन या गृह सज्जा, यहाँ पे आधा सज्जा रहेगा, ओके, गृह सज्जा के सिद्धांत दोनों में से किसी का भी सिद्धांत पूछता है, इसलिए मैंने दोनों क्वेश्चन साथ में रखा। तो ये सिद्धांत जो आपके गृह सज्जा के होंगे, जो आपके डिजाइन के सिद्धांत वही गृह सज्जा के होंगे, और जो गृह सज्जा के सिद्धांत है वही आपके किसके हैं, डिजाइन के हैं। इसका मैंने वीडियो नहीं बनाया, ये जल्दी ही मैं आप लोग का अपलोड कर दूंगी। ओके, चलिए उसके बाद आपका सेवन नंबर क्वेश्चन जो होगा, सेवन नंबर क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं आपके स्क्रीन पे, प्रसार शिक्षा क्या है मैंने बहुत अच्छे से आप लोग को बताया है। उसके बाद प्रसार शिक्षा के मुख्य सिद्धांत, ये भी मैंने एक नहीं दो दो बार आप लोग को दे दिया है। सिरका योजना भी हमने आप लोग को पढ़ाया है जो कि आपके चैनल पे आराम से मिल जाएगा। ओके, प्रसार कार्यकर्ता के किन्हीं पांच गुणों को बताना है, तो प्रसार कार्यकर्ता के गुण भी आपको आपके चैनल पे मिल जाएगा, बस आपको विजिट करना है। ओके, तो आज का मैं वीडियो यहीं पे एंड कर रही हूँ। मैंने सिर्फ आज आप लोगों को जो बताया है सिर्फ महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताए, यहाँ पे आंसर कुछ भी नहीं बताया, आंसर आप लोग को सभी वीडियो के मिल जाएंगे। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग का समझ जाइए कि पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, इसको अगर आप लोग तैयार कर लिए पक्का आपका लघु उत्तरीय प्रश्न जो है पूरी तरह से तैयार हो जाएगा। ओके, तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आज मैं थोड़ा जल्दी इसलिए पढ़ा रही हूँ क्योंकि मेरे वाईफाई का कनेक्शन आज नहीं है, मोबाइल से अपलोड करना है, इसलिए मैंने छोटी वीडियो बनाई है। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।